ओम हनुमंते नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको चैत्र पूर्णमासी का महा उपाय बता रहा हूँ। इस दिन हनुमान जी का जन्म उत्सव मनाया जाता है, बहुत बड़ा दिन होता है। इस दिन अगर आप ये साधारण सा उपाय करते हैं तो शत्रु भय दूर होगा, कर्ज दूर होगा, रोग दूर होगा और घर में सुख और समृद्धि आएगी, भरपूर धन आएगा। इस दिन किए गए उपाय का विशेष लाभ होता है। बालाजी महाराज प्रसन्न होकर के हमारे सारे कष्टों को दूर कर देते हैं। यह उपाय आपको शाम के समय करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, सुबह आप हनुमान जी की आज पूजा कर लें। पूजा करने के बाद में आप पूर्णमासी का व्रत भी रख सकते हैं, बहुत बड़ा दिन है। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान का पूजन भी किया जाता है। आज मैं आपको लौंग, दीपक और साथ ही दो इलायची और थोड़े से सिंदूर और मीठे पान का उपाय बताने जा रहा हूँ। यह उपाय आपको जरूर करना है। शाम के समय ये उपाय करेंगे तो आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। आपको क्या करना है, एक डिब्बी में सिंदूर का घोल बना के तैयार कर लेना है। देसी घी में सिंदूर का घोल बना के तैयार कर लें। एक मीठा पान बाजार से लेकर के आएँ, उस मीठे पान में दो लौंग आपको लगा देनी है। साथ ही आपको एक पान का पत्ता, खाली पत्ता ले लेना है, एक दीपक बना के तैयार कर लेना है। ये सारी सामग्री आपको ले लेनी है और साथ ही पीली सरसों, पीली सरसों भी आपको ले लेनी है। अब हनुमान जी के सामने जाएंगे, सबसे पहले बालाजी महाराज को नमस्कार करेंगे। और नारियल का उपाय मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था, नारियल का उपाय आज दिन में ज़रूर कर लें। नारियल पर धागा लपेटे, स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, सभी घर वालों को हाथ लगा के हनुमान जी के सामने रख करके आएँ। ये बहुत ही बढ़िया उपाय है। तो आपको सबसे पहले हनुमान जी के सामने जाना है और जो सिंदूर का घोल बना के आपने तैयार किया है उसमें से थोड़ा सा सिंदूर लेके हनुमान जी की गदा पर, छाती पर और पैरों में आपको लगा देना है। बस इतना सा करना है। उसके बाद में सिंदूर वापस उसी सिंदूर में रख देंगे, उंगली से पहुँच देंगे। वो सिंदूर घर ला करके रोज़ उससे टीका लगाना है और व्यापार स्थल पर, घर की तिजोरी पर स्वास्थ्य चिन्ह बनाए उसी सिंदूर से। उसके बाद में सिंदूर लगाने के बाद में मीठा पान चढ़ा देंगे, पीली सरसों रख देंगे और दीपक जला देंगे हनुमान जी के सामने। साथ ही उस पर दो इलायची भी रख देंगे मीठे पान पर। फिर ओम हनुमंते नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है अपनी इच्छा बोल करके। उसके बाद में वो पीली सरसों उठा लानी है और उस पीली सरसों को आप अपने पूरे घर में छिड़केंगे, व्यापार स्थल पर छिड़केंगे। दोस्तों, इतना चमत्कारी उपाय है, इसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। इतना जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी। बहुत ही चमत्कारी उपाय आप जरूर करें, फिर देखना कितनी जल्दी आपको लाभ मिलेगा। साथ ही पीपल के पत्तों की माला बना के श्री राम लिख करके आप अर्पण करें। जो पान का पत्ता लिया उस पर अपनी इच्छा लिख करके फोल्ड करके हनुमान जी के चरणों में जरूर रख दें। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट में ओम हनुमंते नमः जरूर लिखें। आपकी हर मनोकामना अवश्य पूरी होगी। ओम हनुमंते नमः।